हेलो फ्रेंट्स तो आपने लास्ट लेक्चर माँ गुणक प्रमाणनो नियम अन्य व्यस्त प्रमाणनो नियम सिखी गया इले के सैयोजेत पारनो नियम ओके तो फरी थी हुँ एक वकद तमने याद करावीदू के गुणक प्रमाणनो नियम सुखे तो तो के जैरे कोई बे तत्व सैयोजे अन्य विवित सैयोजेनो बनावता वोई त्यारे कोई एक तत्वना निचित प्रमाण इटले कि यमना निच्चित दउल साथे जोडाता बिजा तत्व ना जे बिजा तत्व, यमनो जे गुणोत्त्तर, बिजा तत्वनो जे गुणोत्तर मले, ए सामान्य अत्वतो साधी पूर्णा संख्यामा हो इछे. तो ए समझे क्यों अवे आपने एमना एक्जाम्पल सोल करिये के खरे खर एमने आपने केवी रिते एपलाई करी सक्किये तो उदारण 1 तो यह सुंके के कटक A अन्य कटक B एक बिजा साथे जोडाई ने त्रण जुदा जुदा पदार्थो आपे छे तो खटक A चे एक बिजा साथे जोडाई चे आन्य त्रण जुदा जुदा शेयों जनों पदार्थो आपे छे जे आपने आपे लाचे तो एक खरेकर सुंके चे तो फर्स्ट प्रक्रिया एवी था क्या 0.3 ग्राम A साथे 0.4 ग्राम B नी प्रक्रिया करो तो तमने 0.7 ग्राम X मले अचे तो माधी था कि तो 1.3 ग्राम साथे तो 1.4 ग्राम साथे प्रक्रिया करता A तो 1.8 ग्राम यसाथे 48 ग्राम B नी प्रक्रिया करता अपने 0.70 ग्राम वाई मले चे त्रीजु के 40 ग्राम ए साथे प्रक्रिया करता 109.9 ग्राम बी साथे प्रक्रिया करता 109.9 ग्राम आपने जेड मले चे अच्छे आमा आपने बेज पदार्थ बे तत्व सेम तत्व दलेवाना चे परन्तु यमना दोल चे ये अनुक्रामे जुदा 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 लेके पेला मा येनु 0.3, 0.4, 0.48 अने 101.7.9 आणू एवे रिते तो ये परती आपने दर्शावानू छे के आपेली माहीती ए गुणक प्रमाणना नियम ने अनूसरे चे तो आपने एवु दर्शावानू छे के ए खर्यकर गुण क्रमाणना नियम ने अनूसरे तो ओइछे तो चालो आपने आपने जोई तो आपने कोई a d तो आपने किदू के एने फिक्स लेवें तो आपड़े एनू मुल्य है अपड़े त्रणे प्रक्रियाव माटे स्यम राखू पढ़ जेवें तो आपने एने फिक्स लेवें तो आपने जोई है अख्ला तरीके एमा आपने की दू कि त्रोन ग्राम एय ने पॉइंट चार ग्राम लिदो तो अब आपने ए फिक्स ए उन बजाई एक एक ग्राम ले लो अब ने की दू कि एक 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 ग्राम ले ले तो पॉइंट त्रोन ग्राम माटे जो चार ग्राम बी जोतो होई तो आपने त्री राशी मुख्या जोई यह पॉइंट त्रोन माटे जो पॉइंट पॉइंट त्रोन ग्राम ए माटे पॉइंट चार ग्राम बी जोतो होई तो आपने फिक्स मुल्य आपने एक ग्राम ले ले लो तो एक ग्राम ए माटे केटला ग्राम जोई तो आपने तमे गणत्री करो तो यहामना उपर थी ख्याल आऊ शे के आपडे एक ग्राम माटे आपडे भी एक पॉइंट त्रीस ग्राम जोई है अपडे एक पॉइंट त्रीस ग्राम जोई हवे बी जामा के अडार ग्राम माटे अड़तालीस ग्राम जोई छे तो आपडे एने फिक्स लेवनो निपज मले छे गुणक प्रमान न एमना उपर आधारी अत्यारे नही राक्या आपडे मुख्य बे प्रतत्वो छे यह प्र जादार आपडे गुणक प्रमान नियम मा गणुवानो तो अडार ग्राम माटे अड़तालीस जोई है तो एक माटे केटलू जोई है अवे आपडे बीजी प्रक्रिया माटे किटला ग्राम बी जो मानो के अड़ार माटे एमने अड़ार ग्राम ए माटे जो अड़तालीस ग्राम बी जोतो होई तो आपडे एक ग्राम माटे एक ग्राम ए लेवो होई तो एना माटे कितला ग्राम जोई है तो तम्हे गनो किल्ला ग्राम हाऊ से calculate नमारो के अड़ार माटे अड़तालीस तो एक माटे किल्लो जोई तो क्या बाई बे पॉइंट ने 66 ग्राम जोई भी बराबर के अड़ार माटे आठ लो जोई तो एक ग्राम ए आपड़े ए बदाय माँ फिक्स ले लेवानों तो ये माटे के लो जोई तो क्या बाई बे पॉइंट 66 ग्राम हवे त्रीजो त्रीजो केस येमा शूँ होतु येमा आपने येम केता था कि 40 ग्राम माटे एक सोने ओगण साइट पॉइंट नौ आणू ग्राम जोई छे 40 ग्राम माटे एक सोने ओगण साइट पॉइंट नौ आणू ग्राम तो आपड़े 40 ग्राम ने बदले एक ग्राम लेवा आ प्रक्रिया माटे एक ग्राम तो करेकर बी नौ मुल्या केतलू जोई? ए आपमने जोई है 40 माटे एक सोने ओगण साइट पॉइंट नौ आणू जोई तो 40 ग्राम ए माटे आपने एक सोन ओगण साइट पॉइंट नौ आणू ग्राम बी जोतो होई तो आपड़े एक ग्राम ए माटे केटलो चोईए तो ए माटे आपड़े केलो थाशे तमा गणत्री करो 40 माटे 8 लो थाई तो एक माटे केलो तो एक माटे आऊशे 3.9 ओके तो केरलो आवियो तमारे 3.9 आवियो 9 ग्राम बी आवियो तो आवे आपने ख्याल आवियो आपने नियम आवे नियम उपर आवो के कोई एक गटक ना चोकस मुल्य माटे जे एक करता मानो के बे गटको जोडाई ने एक करता वदू सहियो जनो बनावे छे तो एम एक गटक एमनू आपने निचित मुल्य लेवानू तो ए निचित मुल्य दरेक प्रक्रियामा तो सामे जे बिजा गटकनू जे मुल्य मले छे दरेक प्रक्रियाओ माटे ए दरेक प्रक्रियाओ माटे ना मुल्य जे मानो के आपने त्रवन डिफ्रेंट मुल्य मल्य आपने एक ग्राम निचित दारे लिदू चोकस दारे लिदू के ए एक ग्राम जे तो एम ना माटे आपने बी ना त्रवने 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 प्रक्रियाओ माटे बी ना मुल्यो अनुग्रमे के वा मल्या तो के ए पेली प्रक्रियाओ माटे आपने शू मल्यो तो पेली प्रक्रियाओ माटे आपने एक पोईंट तेत्रिस एक पोईंट एक पोईंट एक पोईंट तेत्रिस ग्राम बी मलियो बीजा माटे बेव पोईंट छांसेंट मलियो पेली प्रक्रिया माटे अनुँ कवचू आपने पेली प्रक्रिया माटे ए ज्यारे ए नू प्रमाण आपडे एक जेम एक जेम एक कारण के त्रणे प्रक्रिया माँ आपडे स्विकारेलू आप यलू श्विकारेलू के आपडे त्रणे प्रक्रिया माँ ए एक ग्राम बीजी इने प्रक्रिया मा नशीर ग्राम नैकंट्ट्र कृष्ट्र यह Tipp 2 means कर्का में मातो सब्सक्राइब है mindermond with रिभासे शर्मियवा 15ís 2 त्रीजी सब्सक्राइब ल्ब्राइब 5 अन्यीं 2.6 चींगर रहें तरन ए प्रक्रियों वाट अनुक्रमे जोता बीनु मुल्य एक पोइंट त्येक्तिरीस बे पोइंट सास अचाइट औने त्रन पोइंट नवाणू त्यू तो अवे आपने आमनों साधो गुणोत तर लेवानों खे एक आमांती आपने सामान्या का डवना न कि शाधो गुन तर तो आपने ख्याले से के अपने आपने मानों करना अनैज translinkय तो हमने एक घख तो, एक ज्यम jijू मैं हमा जो के बनाटा微ड़ स्सक्राणा 10 पूनध तो और 22.68 shows तो के आं और मल्से स को कमश्य तो एक ज्यम यिए अनने अन्य गुण्य डे त्रण करो तो आटला जेटलू मुल्य मलशे तो एक जेम बे जेम त्रण मले छे तो आ गुणत्तर आपने मलियो बी नो के कोई चोकस माटे जे आपने बी लईये छे त्रणे जुदी जुदी प्रक्रियामा तो ए बी नू मुल्य जे त्रणे माटे मले छे एमनो जे गुणत्तर छे ए सा आदी पूर्णांक संख्यामा मले छे त्य थी आपड़ें कई सक्किये के आ प्रक्रियाओ माटे गुणक प्रक्रियाओ गुणक प्रमाणना नियमने अनुसरे छे ओके तो ख्यालावी गयो फरी एक वार जोईले जो हरको के वी रिते आपड़े त्रण प्रक्रियाओ थी एमाथी एक नु मुल्य आपड़े निच्चित दारी लिदू सामे बीजाना बीनु मुल्य आपड़े दरेक वक्ते किटलू जोई एमाप्यू अन्ने ए मुल्यना आप आपने साधी पूर्णा संख्यामा मलियो जती साब इत्थाई छे कि ए गुणक प्रमाणना नियम ने अनुसरे छे ओके अवे आपड़े बीजो दाख लूँ तो आ दाखला मा एम क्या छे क्या पीक्यू आर त्रण संयो जनो छे पीक्यू आर त्रण संयो जनो छे कार्बन आइड्रोजन साथे संयो जाई छे पीक्यू आर मा कार्बन आइड्रोजन अटले के ए त्रणे त्रण संयो जनो छे ए कार्बन अन्या आइड्रोजन लेके कोई सी एज थ्री वह कोई सी एज फोर वह यहने कोक मनो के जो के सी एज टू आवी रिते त्रण कार्बन अन्या आइड्रोजन ना ये संयो जनो छे आड्रोजन अनो पत्टीस इले के पी च है घ्री मा कोकर्द है आाइड्रोजन घंतर सिए माड्रोजन असकोकरwegen से ये स्थिू आईड्रोजन अनुक्रमें पत्चीस अलेके पीचे मिसुल्न कृट्न है नीचिए लिखेह से इताल तो पी मा हाइड्रोजन किला टका कि 25 टका पच्छी क्यों मा हाइड्रोजन किला टका तो के 24.3 टका तो क्यों मा सोरी आर मा आर मा अनुक्रम में किला 7.6 टका किदा तो आ एम केचे के आ त्रोण जे सहियों जन्नों छे तो एमा एमना जे पी क्यों मा आइड्रोजन ना जे टका चे ए आपने आपी दी देला कि एमा 25 टका चे 24.3 टका चे अन्या 7.6 टका चे तो अवे आपड़े एम साबीत करवानू छे के आ गुणोत तर अले के जे आ मुल्या आपेला चे ए खरे खर गुणक प्रम्मा क्या नियम ने आनू सरे तो विचारो तो एक वर विचारो के खरे कर के वीरीत आपड़े आम मुल्या गोत उप तो यमनो कोई मुल्या ने रहा तो थोड़ी कवर तमें विचारो के खरे कर आपने के वीरीत आपड़े आपड़े आगलना दाखला में मेलवे के एक ने कोई चोक्कस धारी लिया ता था बरबर तो अवे आमा आपड़े कई रित आमनू मुल्या मेलवे उशू ख्यालावी ओके चालो आपड़े चोहिए अवे मानो के पीक्यू मा आपने कीदू के आइड्रोजन छे आइड्रोजन आपड़े बन्यानो प्रमान कोई तो आइड्रोजन केल्लू कीदू आपने पीमा तो के 25 तका कीदू तो आइड्रोजन जो 25 तका ओए पीमा तो आपने आपड़े लू चे कार्बन अने आइड्रोजन बेनुच बने लू चे समझेए यू कार्बन अने आइड्रोजन बनेनुच बने लू चे तो यहां आपने चोहिए तो यहनू प्रमान केल्लू था शे तो खर्यकर कार्बन कीजिया तो कार्बन बाकी जे वद्धेशे सू टका आपड़े कार्मान राइडरोजन जो दो कार्बन के लोशे ए आपने ख्यालाविंगे कार्बन बाकी वद्ध तो पंचो टका से कारबन से बराबर अवे क्यू मा जोई यह तो क्यू मा आपने पी माटे थियू अवे क्यू मा जोई यह तो क्यू मा हाइड्रोजन के लोगे के चवूद पॉइंट ने त्रोण टका छे तो अवे यह पन सहीं हो जन्सो टका कार्बन अन्याइड्रोजन नू तो कार्बन नू प्रमान के लोगे यह तो मा थी बात करीना को के लुद्धाए 85.7 तो कि चवूद पॉइंट रहन से तो बाकी वत्थो के लुद्धाए 85.3 ग्राम और स्वरीट 85.3 परसंट यहमा कार्बन हसे अवे आर्मा तो के आर छे तो आर मा आपने आइड्रोजन नू प्रमान आपी दिदेलू के 7.7 टका छे तो यह पन 100 टका छे तो अवे बाकी वत्थो जे प्रमान असे यह 3.3 तो यह कोनू प्रमान हसे तो के यह स्वरी 3.3 ने थाई 92.3 बान प्रमान प्रमान कार्बन हसे अन्या साथ पुइंट साथ तका है अपने एक मूल्य आपेलो आइड्रोजन नू तो तो आवे आपने मुल्यों मली गया। आवे आ त्रणे रकम उपर्थी आपडे साबीत करवान। एडले कि आपडे कोई एक मुल्य, कोई एक ना मुल्यने, कातो हाइड्रोजन, कातो कार्बन, आ बन्यमाथी कोई एक प्रमाणने आपडे निच्चित धारी लेवान। दाखला तरीके आपडे आमाँ आइड्रोजन छे, तो आइड्रोजन ने आपडे एमनु मुल्य आपडे निच्चित धारी लेवान। तो आमाँ आपडे एमना गुणत लेवान। खर्यकर एमनु मुल्य आपडे त्रणे इमाँ सेम मलवो जोई, त्रणे इना गुणत तो आना आपडे लस्सा लेए, तो जे नानी संख्या छे, आमाँ आपडे आइड्रोजन, कियमके बदायमा हा आएड्रोजन सेमुल्य आपडे eck, एक गुणत लेवा असे तो हाइड्रोजन मिल्य सेम्ट अपडे अपडे, आपडे पांग उपडे, तो आने 25 घम अपडे वडे, आपडे पांगे, त्रणे हमनो लस्चा लेए, तो किये अपने आइड्रोजोन ना कार्बन नो गुण तर सुमल से तो के वान जेम थ्री मल से पच्ची स्पाइंगा पच्ची सले एक अन्य पंच्चो तेर भांगया पच्ची सले त्रोन थिया तो आपड़े आईड्रोजनने लिद तो आम आपन आपड़े आईड्रोजनने आपड़े चौक चैले के आईड्रोजनना मुल्य वडे मने 54.3 आईँ आपन भांगया चावज पउट्बंँ त्रोन तो आपने गुण तर एक lige आपड़े आइड्रोजन नो जे मुल्या चे यहमनो गुण अत्तर शे एव वन वन त्रण इमा वन तुवज आपड़े यहम कही शक्या के खर्यकर गुणक प्रमाण नो नियम जो तो आपड़े कोई एक तत्वन्नू मुल्या निच्चित राखू बड़े तो आपने सामान्य मेथेमेंटिकल रूल एपलाई करता आवोड वा जोई तो आम अपन सामन्या तो वे 85.5 पांच सोरी साथ बांग्या चावूद पोईंट त्राण करो तो यहमनो जवब सूं आउशे है यहमनो जवब आउशे है छो ओक्या तो पी मा आपने वन ज्यम थ्री एटला के हाइड्रोजन आपने एक प्रमान लिदू तो यहनी प्रमान मा कार्बन त्रण प्रमान मा छे क्यों मा एक प्रमान लिदू तो आपने कार्बन यहमना कता चो गणा यहले के चोगणा चवूद पोईंट त्रण नुँच गणा मुल्य यहमा रहलू कार्बन नुवई जह अन्ने आपड़े हवे क्यों मा तो क्यों मा पन आपड़े आइड्रोजन ने लेवनो तो यहमने पन आपड़े साथ पोईंट साथ त्रमाज आईया पन साथ पोईंट साथ वड़े आपड़े पंगा कार करी लिया तो सू मल से आईया आपने एक मल से त्रमाज 92.3 लग बान पॉइंट त्रण ने आपड़े 7.7 वड़े बांगो तो आपने 12 मल शे 12 अठा छन्नु अधिले क्या 0.3 साधो सिंपल जो के एतलो छन्नु नहीं पन आपड़े 7.7 वड़े बांगो अनुछे ओके तो अवे आपने ख्यालावी जो के 3 पी क्यू अन्य आर ये 3 मा आपड़े आ हाइड्रोजन एमनु मुल्य आपड़े 7 राखी दितू अत्वा तो एमनु आपड़े उपरनी रकम मुझब आपड़े ख्याल एवु दारेलू के एमनु मुल्य सेम छे तो एमनी साथे 3 प्रक्रिया मा जोडाता हाइड्रोजन साथे चे कार्बन जोडाई छे जुदा जु दा सैयो जनो बनावे छे तो एमना जे गुणोत्तर छे मानो के आमा कार्बननु मुल्य त्रोण छे आमा छो छे अने आमा बार छे तो आद त्रोणे छे एमनो गुणोत्तर साधी पूणांक संख्या मा ओ जोईये तो आपड़े जोईये के त्रोण जेम छो जेम बार लेत्हती दून्हों मुल जिया चे थो कोई पन सामान्य लेखेखता ब सलादोते अन्हानों कि आति इंद ही खता हरारोقة छे तो आपने त्रणे जे प्रक्री प्रक्री संयों जन्नों छे एमा जे कार्बन नू प्रमान छे आइड्रो जन्ना निच्चित मुल्य साथे ए निच्चित मुल्य साथे आइड्रो कार्बन ना जे त्रणे मुल्य मले छे एमनों जे गुणों तर छे ए आपने साधी पूर् मले छे आथी आपड़े एम कई सक्ये के आ खर्यकर जे आपने एक्जाम्पल आपेलू छे एमा जे प्रक्री एको छे एमना जे मनो के प्रक्री एको नुझे मुल्य छे एक खर्यकर गुणक प्रमाणना नियम ने अनुसरे छे ओके तो आपने ख्याल आवी गयो के खर्यकर प्लाए करवो तो अवे आपड़े नेक्स्ट तो ए अथा आपड़ा गुणक प्रमान नियम न दाखला अवे आपड़े व्यस्त प्रमान अथ्वा तो संयोजित भार नो जे नियम छे तो एना विशे आपड़े जोईले तो ए नियम सुँ के तो दो के बेजुदा जुदा ततवो ना समान बार यह जुदा आनै सी सित पत्वाना सम्मान बार शाथे प्रक्रिया कर ए प्रक्रिया करे करे और निप जाप्त चाओ तो घ है न्यार यह बन्यàiुनwasser A और B पेला बेद ततो, के जे C शाती प्रक्रिया करता था समान बार साथ तो A बने अपन प्रक्रिया करीने आपने अम cena क्र निपज़ अथ्वात्व आपने एप्रक्रिया करीने जुदा जुदा सहियों जन्नो आपी शके तो अपने यहमना अपने जोईली दाता एक्जाम्पल पन कि खर्यकर यह सूँ खेवा अमगतए तो अपने यहमना उधारणों स्वोल करीशुँँँँ तो अपने पेल उधारण क्या hydrogen sulfide छे hydrogen sulfide छे एमनों सुत्रशू थाई H2S ओके तो ए आईडोजन sulfide चोराणू पोईंट अग्यार ग्राम सोरी अग्यार टका सल्फर तरावे छे तो एमा सल्फर नो प्रमाण केल्णू थाई ओके भाई चोराणू पोईंट अग्यार थाई अग्यार टका सल्फर रहे लो छे ओके पची सल्फर डायोक्साइड मां पचास टका ओक्सीजन छे तो सल्फर डायोक्साइड लेके ये सोटू छे तो येमां पचास टका ओक्सीजन छे अन्य अग्यार पोइंट अग्यार टका आइड्रोजन दरावे छे तो ये आपने एक रकम मां इस्ट्यक देगे किया पाणी ये कि वोटर पाणी अग्यार पोईंट अग्यार टका आइड्रोजन धरावे छे तो ये अग्यार पोईंट अग्यार टका हाइड्रोजन धरावे छे तो आपने एमने मुल्यों आपी दिदा त्यात्ति दर्शाव हो के ए आ नी आजे मुल्यों छे आपेला छे ए व्यस्त प्रमाणना एडले किये संयों जित भानना नियमने अनुसरे छे तो चालो आपने हो गया तो ये तो आपड़े पेला तो कोई पन बे तत्त हो के जे त्रीजा उपर आधार इतरा खेननों आपड़े मुल्यों तो येस टु येस मां आपने एम की दू के चोरानों पोईंट अग्यार टका हाइड्रोजन चया कहले के श ग्राम ये तो महां चऔरो आपने लायएमे आपराण आपने इसटे आछ्ट मांम आपने श आंहां डू क्यायार ग्राम आपने दू कोईम आपने आपने एक 10ʊ ग्राम छे एसल पर शे तो यह मां थी अटला बात करी ना को तो के लाव देया के परी सो मां थी आपडे चोर आनू पॉइंट अग्यार बात करो तो आइड्रोजन नू मुल्य के लू थाई नाइन नाइन ओके तो फाइब पॉइंट नाइन नाइन एटला के पाँच पॉइंट नू आनू ग्राम थाई ओके जो अवे आपडे त्री राशी मारवा के जो पाँच पॉइंट नू आनू ग्राम वोई आइड्रोजन वोई तो आपने मनो के सलफर चे एए आटला ग्राम जोई है चोराणू पॉइंट अग्यार तो अवे आपने मनो के एक ग्राम वोई दाखला तरीके आपने एम कीदू एक ग्राम हाइड्रोजन वोई जो आटला ये पाँच पॉइंट नू आनू ग्राम जो चोराणू पॉइंट अग्यार ग्राम एस्टू एस मा वोई ओलो सोरी सलफर वोई तो एक के के टलो वोई तो आत्री रासी मारों एक ग्राम आपने मनो के एस्टू एस से जो येमा एक ग्राम हाइड्रोजन वोई तो ये मनो के सलफ़नों प्रमान केटल वेड़े के एकेटला प्रमान मा हुए तो हमारों केलकुलेशन हुए जाँ तो केटलो आवियो तो एक ग्राम माटे आपने शल्फर पंदर पोईट 97 सम्थिंग आवियो एक ग्राम हाइड्रोजन माटे आटलू मुल्य आविया छे ओक्या हवे आपने आद राखो अवे आपने आमाँ H2O तो H2O मा अग्यार पोईट अग्यार टका हाइड्रोजन छे आटला के 100 ग्रामे अग्यार पोईट अग्यार ग्राम हाइड्रोजन छे तो अवे आपने आपने ओक्सीजन नू तो प्रमाण केरलू होशे अग्यार पोईट अग्यार ग्राम के दू तो मानों के 100 ग्राम है अग्यार पोईट अग्यार ग्राम हाइड्रोजन छे तो ओक्सीजन केरलू होशे तो अंड्रेड माइनस 11.11 केरलो आउशे है अच्बून के आज़ेट अच्बून के आपने 100 ग्राम एको नू मुल्य मल्यू तो क्या बाए ओक्सीजन नू मुल्य मल्यू तो जो 11.11 ग्राम होई तो आटला होई मानो के आटलू प्रमाण जोई है H2O मा 88.89 ग्राम जेटलू जोई है तो अब आपने 1 ग्राम हाइड्रोजन लेव होई 1 ग्राम हाइड्रोजन है अथवा तो 3 राशी मारे है क्या 11 ग्राम जो आपने 88.89 मल्यू तो 1 ग्राम हाँ केटलू मल्यू तो करो गणतरी तो थाइगे गणतरी केल लू आउसे है 8 ग्राम आट जेवा आवे चे तो अमारे पोईंट मा अथवाद पोईंट आगा पाज़े लग्या 8 ग्राम आपने शल ओक्सीजन चोई है तो अवे अखर अखर समझवानी वस्तु एच है के जो अपने बे हये है है एच टू एस अन्या जे आपने मुल्य आपी दीदू तो के शल फोनन्नु एस त्टु एसमा आटलू मुल्य आछै तो आपने बन्याने आपने गुणक प्रमाण नकें आपने कीदू के एमना आपने एमनो गुणतर जो ए एटला गुणतर मा प्रक्रिया करता होई तो सामेनो गुणतर खरेखर शुँँ साधी पुणांक संख्यामा मले ये जोन तो आपने बन्यामा जो एक हाने ह्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट तो शल्फर नो अन्य आज आपने मेल परिना मल्यू यह लेके शल्फर आपने केला तो 15.97 यह लेके अप्रोक्सिमेटली आपने अन्य शोल लई सक्किया जो गुन अत्त त्यम अध्य ओक्सिजन नो आपने केलो मल्यू तो के अपड़े अमने गुर्णोत्तर माले लेके अलै आठ तो छे अपने मूल्यू आपेला छे ओके तो यह मां थी कोई एकने अपड़े निच्च देले के आपड़े बन्य वाट अन्य 빗्राम अइड्रोजन आटल ग्राम सलफर जोई तो आपने अमनो शादो गुण तले हैं तो हाज है? तो मानो के उँ आमा थी आट ने को मन काटी नाखू तो टू जेम वन था से तो के टू जेम वन कोन के सल्फर अने ओक्सिजन न गुणो तर आप बने सहीं जन्मा अलेके है एजटू एस अने ओक्सिजन तो आपने ख्याल छे के ए बने जोड़ाईने जे नवुण जन्मा बनाऊतू होई आप बने जोड़ाईने सु बनाऊचे एसोटू पर एसोटू आपने आगल रकम मा आपी दी देलो के एसोटू मा एसोटू मा आपने आगल रकम मा लखेलू के एमा ओक्सिजन नू प्रमाण किलू छे तो के पचास टका है तो पचास टका मानो के ओक्सिजन वह तो तो सो मा थी पचास जा एक बाकी वत तो पचास टका एसोग अशे तो यह पचास सलफर हसे पचास सलफर हसे तो ए आ मनो के आपने तो संवजीत बानना नहीं प्रमाणे जे बे बिजाततों के जेमा शलफर ने उक्सिजन पार्टीसिपेट थाई शे बे जुदा जुदा जनोम्हा यह ने जे मुल्य यह ने ग्रामन यह दल नो जे गुणततर हको एसो वन मलतो हो तो अन्महा दी जे संवजीत यह पचास ने जोड़ाई पॉदायं लैके चलंपनने ए उक्सिजन जोड़ाई पचास स्लपना से शालाई जोड़ाई यह जे संवजन प्रमान युद आपने गुन तरो मले अबने गुणत तरो ये साधी पूर्णाग संक्या मां मले अचे के जे संयोजी बार अत्वा तो व्यस्त प्रमाणना नियमनू पालन करे अचे ले आउँ आपने साबीती मां पुछे अत्वा तो संक्या मां पुछी सके के अरकम दी दी तो तम्में एम के खर्यकर तो आ क्या नियमनू पालन करे अचे जो आपने राइटिंग प्रेपर तो आपड़े आ प्रमाण थी आपने दर्शावी सके के खर्यकर आमा गुणक प्रमाण स्वरी संयोजीत भारन नो अत्वा तो व्यस्त प्रमाण नियम लागू पड़े छे तो आ त्यो आपड़ो संयोजीत भारन तो अवे आमा पन काएक बिजू एक्जामपल छे कि जयमा ये उखे छे कि एस्ट्ुएस से ये पांच पॉइंट अठियासी तका है अउ बहावे छे एस्ट्ुएस पांच पॉइंट अठियासी तका है रोगर भारन पेला जी उखे खाली एंगना मूल्यों फेर फार्कर वह मां अवेला छे लेके आपड़े H2S तो येमा आपड़े आइड्रोजन चे आपड़े शल्फर जेतलों मुल्या तो येमा थी बात करीना आपड़े येमनु आइड्रोजन नु मुल्या मेल उता था तो आटलों आइड्रोजन चे H2O मा अग्यार पोईंट अग्यार टका आइड्रोजन चे ज्यारे H2O मा शल्फर ना पचास टका चे पेला मा शल्फर ना अपने आज प्रमाणियान इरकम ती पन आमा खाले इरकम मा फ्यर फार करेलो चे तो आपने प्रमा शल्फर ना प्रमाण ना नीयम अनुसरे चे तो आपने जेम आगल साबीत करेलो यह गुणत तर के जे साधी पुनंग संक्या मल यह जो तमे आम नी प्यल्ली जेम घणत्री करो तो यह पन साधो गुणत तर मढ़ शे जे साबीत कर शे के जे व्यस्त प्रमानना नियम ने अनुसरया तो आ तमारा माटे ओम वर्क माझे ओके तो रकम जोईलियो और लखी लियो और शोल करो बने जो आमा ना खबर पड़ती है तो आपड़े जे आगल एक्जामपल शोल करावेलू यह ने जे रीत अती यह ने अनुसरो आने अमा थी चवाब मेड़ू तो आपड़े आईया आज ना लेक्चर मा आपड़े कुणक प्रमान आने सेयोजित बार ना नियम ना उदार अनो सोल करी गया अवे आपड़े नेक्स्ट लेक्चर मा जे आपड़े नियमों बाकी रिया छे गेल्लियो शे